सच से काल, इस वीडियो में मैं आपको शबद कीरतन के साथ बजाने के लिए कहरवा का एक प्रकार, उसकी उठान और उसकी दुगन, दुगन की उठान और उसका एंडिंग पार्ट, उसकी तिहाई सिखाऊंगा। ये जो कहरवा की दुगन मैं आपको सिखाऊंगा, इसको कुछ लोग कहरवा चोगन भी बोलते हैं, और हमारे जो शबद कीरतन में बजाने वाले तबला प्लेयर हैं, इसको बहुत ही अच्छे तरीके से बजाते हैं कहरवा के इस प्रकार को और इस चोगन को, हर एक तबले का स्टूडेंट जो भी इनको सुनता है, उसका दिल करता है कि मैं भी ये चीज बजाओं, तो मैं कोशिश करूँगा आपको ये सिखाने की, तो पहले मैं आपको ये बजा के दिखाता हूं, उसके बाद आपको ये सिखाऊंगा. सबसे पहले मैं आपको ये सिंगल स्पीड कहरवा सिखाऊंगा, इसके बोल है, धा धिन, धा तिन, ना धिन, धा तिन. धा धिन, धा धिन, ना धिन, धा धिन. पहले दो बोल, धा धिन, धा धिन. पहला धा जो है, इसको रगड के थोड़ा सा. लेफ्ट हैंड को ऐसे रगडना है, स्लाइट करना है, हिट करने के बाद. धा धा और अगला धिन, ये गमक के साथ, ऐसे हिट करके, ऐसे फिर आगे लेके जाना है. धा धिन. और तीसरा गोल, फिर धा है, उसको लूज रखना है बाएंहात में. धा ऐसे लूज रखना है. धा धिन, धा और चोथा बोल, तिन. ये यहां से पांच रखना अंगलियों को ऐसे टच करना है. तिन. तो पहले चार बोल हैं. धा धिन, धा तिन. धा धिन, धा तिन. धा धिन, धा तिन. और पांच वी मात्रा है, ना. छेवी मात्रा, धिन. यहां लेफ्ट हैंड में, ये पहली उंगली को थोड़ा सा टच करना है. ज्यादा जोर से नहीं, सौफ्ट ऐसे. धिन, और सात्मा बोल, धा. इसको थोड़ा सा दबा के यहां से, लेफ्ट हैंड, यहां से दबा के, ऐसे फड़ा जोर से हिट करना है साथमा बोल धा और आठमा बोल तिन, only right hand तिन तो ये पूरे आठ बोल ऐसे हैं धा धिन धा तिन, ना धिन धा तिन इस पूरे कहरवा में जो right hand है ये सिर्फ ऐसे चलता है ना तिन, ना तिन ये आठ बोल इसी तरह चलते रहते हैं वान तू, वान तू, बाकी काम बाएं का है ये जब पहला धाब जाते हैं तो ये पूरा जोर लगता है जोर लगा किया से इसको दबाना भी है और रगड़ना भी है ये यहां से जोर लगता है ये बात का ध्यान रखना है कि ता और तिन की आवाज बहुत कलीर होने जाहिए जो मैंने इसकी छोटी सी उठान बजाई थी उसके बोल है ताना तेटर ताना तेटर ताना ना के तेर केटर ये ताना तेटर यहां से इंडेक्स फिंगर का लेफ्ट हैंड में इंडेक्स फिंगर का नाखुल ये जोव करते हैं ये अंगुठे के इस भाग से ऐसे ये नंगुठा उसके बाद ताना के तीर कित ताना के तीर कित में यह हम ऐसे बिजाएंगे उससे पहले ये अगर आपको ये बजाने में मुश्किल है तो आप ये ही बजा सकते हैं और इसकी ये variation है धा धिन धा तिन ना धिन धा ना जो लास्ट वाला बोल है तिन आठ बात्रा में से जो बिल्कुल आखरी बोल है धा धिन धा तिन ना धिन धा लास्ट बोल तिन नहीं बजाना वहां पे ना ना बजा देना है तो कभी-कभी हम ये भी यूज़ करते हैं बाकी सवारा सेम है लेफ्ट हैंड में और राइट हैंड में बस लास्ट बॉल को तिन की जगा नाना बजा देना है और इसके बाद इसकी जो दुगुन मैंने बजाई थी उसके बॉल है धाअ धातन नागे धातन मात्रा ये आठ है धाअ लेकिन जो सेकिंड मात्रा है दूसरी मात्रा वहाँ पे कोई बॉल नहीं उसको खाली छोड़ना है धाअ धातन नागे धातन ये आठ बॉल है पहला धा रगड के ऐसे धा फिर उसके बाद एक खाली मात्रा फिर दा लूस बिजाना है धिला छोड़ना है धा तन ये यहाँ पे पांच ओंगलिया और इस तरफ ओपन साउंड ये तो पहली चार मात्रा है धाअ धातन धाअ धातन एक दो तीन चार इसके बाद पांच ओवी मात्रा है ना छेवी मात्रा गे ये थोड़ा साटच करना है गे ना गे और साटवी मात्रा है धा इसको थोड़ा जोल से धा और लास्ट में आठवी मात्रा सिर्फ राइट हैं तो पूरी आठ मात्रा है धा धातन ना गे धातन धा धातन धा धातन धा धातन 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 धा इस दुगन को बजाने के लिए इसकी उठान के बोल है ताकिट, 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 त इसको हम शाही के मिडल में हिट करेंगे, यहां पे, यह ऐसे, अंगूठा यहां गजरे पे है, तो ता, के, ट, पहले तीन बॉल हैं, ता, के, ट, उसके बाद, चोथा बॉल, ता, पांच्वा बॉल खाली है, और फिर, शे, साथ, आठ, यह भी ता, के, ट है, तो आठ बॉल है, ता, के, ट, ट, पहले, ता, के, ट, फिर, ता, फिर, एक बॉल खाली, और फिर, ता, के, ट, यह आठ मातरय हैं, आठ बॉल है, यह इसको, सारे को, दो बार मजाना है, ये उठान है इसको अगर तेज बजाएंगे तो ये ऐसे साउंड करेगी वन टू ट्री स्टार्ट और इसकी जो तिहाई है एंडिंग पार्ट है उसके बोल है तिन किनना तेट धिन ना तेट धिन ना तेट धिन ये तिन, तिन से शुरू करना है तिन किनना तेट तिन किनना तेट उल्टा तेट है इसको अगर हम थोड़ा डीपली देखेंगे तो इसकी सोला मात्राएं हैं इसको समझने के लिए इसकी सोला मात्राएं करते हैं तिन के ना तेट धिन ना तेट धिन ना तेट धिन पहली मातरा तिन फिर एक खाली फिर किन ना तेट तिन स्पेस किन ना तेट उसके बाद धिन स्पेस ना तेट धिन स्पेस ना तेट धिन तिन के ना तेट धिन ना तेट धिन तिन स्पेस के ना तेट धिन तो तीन बार इसमें स्पेस है खाली जगा है इसको स्पीड में बिजाएंगे तो तिन पर खतम कर देंगे इसको आप ता कि ना तेट धा ना तेट धा ना तेट ये भी बोल सकते हैं लेकिन ये अंदर बजाना है ता या धा इस मुकाव में इस एंडिंग में तिन कि इसलिए मैं तिन बोल रहा हूँ तिन किन नधित धिन नधित धिन नधित धिन अमीर है आपको ये लेसन समझाया होगा इसकी आप धीरे धीरे प्रेक्टिस करना अगर आपको ये लेसन अच्छा लगे तो इसको va करना शेयर करना और comment करके मुझे बताना और आप मेरे यूटुब चैनल पे जोइन बटन क्लिक करके उसका एक मेंबर बनके मुझे सुपोर्ट भी कर सकते हैं थैंक यू मुझे सुपोर्ट भी कर सकते हैं